दोस्तों नमस्कार एक बार आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल रेल्टेक में आज के वीडियो में हम लोग रिवाइड ओर्गनाइजेशन इस्ट्रेक्चर ऑफ इंडियन रेलवे के उपर चर्चा करने जा रहे हैं दोस्तों यदि आप रेल्वे के डिपार्टमेंटल एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं अथवा यदि आप स्टूडेंट है तो ये वीडियो आपनों के लिए बहुत ही महतपुर्ण है आप लोग इसमें भारतिये के रेल्वे के मजुदा एस्ट्रेक्चर के बारे में समझ होते हैं मिनिष्टर आफ रेल्वे ये भारतिये रेल के सबसें बड़े पत्वर होते हैं उसके बार आते हैं मिनिष्टर आफ एस्टीट फर रेल्वे राज मंत्री लिकित दोष्तों जोकि भारतिय railway एक बहुत ही बरा संगठन है तो इसके कार्य को ठीक ढंग से सुचारू पुरवक संपन करने के लिए ही रेल मंतरी के अलावे दो ही रेल राजमंतरी के वह वे होते हैं उसके बाद आते हैं रेलवे बोड इसके बाद जो होता है रेल मंतराले के बाद railway board आता है और railway board के जो सबसे बड़े अधिकारी होते हैं वो होते हैं Chairman and CEO railway board यानि कि railway board के chairman उन्ही को हम लोग Chief Executive Officer railway board के नम से भी जानते हैं अभी chairman के अलावे railway board में 4 member भी होते हैं तो आए हम लोग जानते हैं इस वीडियो में कि कौन-कौन से 4 member railway board में होते हैं तो दोस्तों सबसे पहला जो होते हैं वो होते हैं member traction and rolling stock यानि कि member T and RS इसके बाद जो है इसके बाद आते हैं member infrastructure इनको हम लोग member infra भी बोलते हैं फिर आते हैं member operation and business development इनको हम लोग member O and BD भी बोलते हैं इसके बाद आते हैं member finance इनको हम लोग MF भी बोलते हैं तो ये थे chairman के अलावे railway board के 4 member दोस्तों railway board में इन 4 member के अलावे कुछ ऐसे भी अधिकारी होते हैं जो कि directly report करते हैं chairman railway board को तो आये हम लोग जानते हैं कि वो कौन-कौन से अधिकारी हैं जो directly report करते हैं CEO अथवा chairman railway board को तो इसमें सबसे जो पहले अधिकारी हैं वो हते हैं director general HR फिर director general RHS यनि कि director general railway health service फिर आते हैं director general RPF, director general safety, इसके अलावे आते हैं secretary railway board PED, vigilance AM planning PED, infra दोस्तों ये आठ अधिकारी railway board के ऐसे होते हैं जो कि directly chairman railway board को report करते हैं दोस्तों आईए अब हम लोग अगले वीडियो में जानते हैं कि जो railway board के member होते हैं और सदस्य होते हैं उनका कार्ज का distribution किस परकार किया गया है उनको किन-किन कार्ज का gym में दारी दिया गया है तो आईए हम लोग अगले slide में देखते हैं दोस्तों ये वीडियो आप हमारे youtube channel rail tech पर देख रहे हैं हम लोग rail से सम्मंदित इसी परकार से बहुत सारे informative वीडियो आप लोग के लिए लेकर आते रहते हैं तो यदि अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस youtube channel rail tech को subscribe करें वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको like करें, share करें अपने दोस्तों के वीच दोस्तों आईए अब हम लोग जानते हैं board distribution of work यानि board level पर, railway board level पर अधिकारियों के work का distribution कैसे क्या गया है तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि chief executive officer and chairman railway board इनके जिम्में क्या कार्ज आते हैं तो हम लोग देखते हैं कि सबसे पहले पहला कार्ज है वो HR का यानि human resources इसके अलावे safety, security, health, planning, infrastructure, vigilance, efficiency and research, public relations, heritage, secretaries branches, transformation cell और corporate coordination ये सारे कार्ज, chairman अथवा CEO railway board के जिम्में है अब हम लोग देखते हैं member infrastructure के जिम्में कौन-कौन से कार्ज आते हैं तो पहला कार्ज है works, civil engineering, bridge, इसके अलावे signal and telecom, land and amenities, station development, railway electrification ये सारे कार्ज जो है member infra के जिम्में है अब हम लोग देखते हैं कि member traction and rolling stock यानि कि member TRS के जिम्में कौन सा कार्ज है तो दोस्तों production units यानि भारतिय railway में जितने भी production unit है जहां पर coach अथवा engine, अथवा wheel का manufacturing होता है जैसे ICF, RCF, MCF, BLW, CLW, wheel and axle plant ये सारे production unit है, ये member TRS के ही अधीन कार्ज करते है उसके बाद है mechanical workshop जितने भी mechanical workshop है coaches, locomotives, train sets, environment and housekeeping electrical maintenance of coaching stock इसके अलावे traction distribution, power supply, renewable energy, material management ये सारे कार्ज member TRS के जिम्में आता है उसके बाद जो है member operation and business development दोस्तों आये हम आप जानते हैं कि member operation and business development के जिम्में कौन सा कार्ज आता है दोस्तों traffic transportation, coaching, tourism and catering, commercial, non-fair revenue, marketing and business development और इसके अलावे information technology यानि कि IT ये सारे कार्ज member operation and business development के जिम्में आता है दोस्तों ये वीडियो आप हमारे youtube channel realtech पर देख रहे हैं यदि अभी तक आप हमारे channel पर नए हैं तो channel को जल से जल subscribe करें अपने दोस्तों के बीच में share करें और वीडियो आपनों को अच्छा लगा हो तो इस पर like जरूर करें तो आईए अब हम लोग जानते हैं कि member finance का कार्ज क्या है दोस्तों member finance के जिम्में accounts, finance, budget, revenue, aesthetics and economics, economic unit ये सारे कार्ज member finance के जिम्में आता है तो यही था railway board का मुझदा structure दोस्तों आप लोग comment section में comment करके जरूर बताईएगा कि आपको ये video कैसा लगा तो इसी के साथ आप लोगो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद